Retina CX Travel System को Assemble कैसे करें? Assemble करने से पहले, सुनिश्चित कर लें कि आपके पास reference के लिए box में आए हुए सभी parts और user manual उपस्थित हों. इसके इलावा, कोई अन्य tools की आवश्रक्ता नहीं है. सबसे पहले, handlebar को सीधा करें और basket frame को बाहर निकालें. Parents Stray को खोलें, स्ट्रोलर फ्रेम की सीध में रखें और दबा कर लगाएं. Parents Stray पस्थित handle को उपर खींचें और स्ट्रोलर को खोलें. स्ट्रोलर के seat cover को फ्रेम के उपर दोनों तरफ स्थित push lock button की मदद से लगाएं. Canopy के clamps को घुमाएं और स्ट्रोलर फ्रेम की सीध में लाकर लगाएं. Canopy को पूरी तरहें नीचे तक खिसका दें. Canopy Assembly पूरी करने के लिए clamps के उपर लगे button को खोलें. पीछे के cover को लगाकर फिर से canopy के बटन को लगाएं. बास्कित लगाने के लिए बास्कित स्टैंड के पतले हिस्से को बास्कित के कपड़ें के अंदर से निकालें. और इसे स्ट्रोलर के निचले rod पर दबा कर लगाएं. फिर इसके दूसरे हिस्से को बास्कित ट्यूब पर दबा कर लगाएं. सारे snap buttons को लगाकर बास्कित को तैयार कर लें. इसके बाद अगले पहियों को स्ट्रोलर फ्रेम पर लगाएं. इनको लगाने के लिए पहियों को स्ट्रोलर के rod की सीध में रख कर लगाएं. सुनिश्चित कर लें के पहिये ठीक से lock हो गए हो. पिछले पहियों को लगाने के लिए पहिये में बने हुए खांचों को अंदर की तरफ रखते हुए पिछले आक्सल रॉट पर लगाएं. वाशर को पहिये के उपर रखें. लॉकिंग पिन के सीधे हिस्से को अक्सल के होल में लगाकर पहिये को लॉक करें. अब उपर कैप लगाकर लॉकिंग पिन को ढगें. दूसरी तरफ के पहिये के लिए भी यही प्रक्रिया दोहराएं. पिर पिछले आक्सिल को स्ट्रोलर फ्रेम की सीध में रख कर लगाएं। सुनिश्चित करें कि स्प्रिंग बटन्स ठीक से लग गए हो। चाइल्ड स्ट्रे को स्ट्रोलर के सामने दर्शाई हुई जगह पर लगाएं। इसे निकालने के लिए दोनों साइड्स के बटन्स का इस्तिमाल करें। की फिट कार सीट लगाने से पहले अडाप्टर के कवर को खोलें। सुनिश्चित करें के कैनपी पूरी तरहें पीछे हो, बैक्रेस्ट पूरी तरहें नीचे हो और सामने की ट्रे ठीक से लगी हुई हो। कार सीट को स्ट्रोलर के उपर रखें और अंदर की तरफ दबाएं। क्लिक आवाज आने से आपको संकेत मिल जाएगा कि सीट ठीक तरहें से लग गई है। कार सीट हटाने के लिए कार सीट के पीछे दिये गए पीले रंग के लिवर का उप्योग करें। कॉटिना सीएक्स ट्रैवल सिस्टम अब इस्तिमाल करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। इस्तिमाल करने से पहले यूजर मैनूल में दिये गए निर्देशों और साफधानियों को ध्यान से पढ़ लें।